जालावार जिला कलेक्टर भारती दिख्षित ने शेत्र की पुरा तात्विक धरोहर कही जाने वाली बौध काली इन कोलवी गुफाओं का निरिक्षन किया इस दोरान यहां की कलकृती देख वह काफी प्रभावित हुई जालावार जिला कलेक्टर डॉक्टर भारती दिख्षीत के डग दोरे के दोरान जालावार जाते समय पौरानिक काया वर्नेश्वर महादेव की पूजा अर्चना कर दर्शन किये इसके बाद कलेक्टर ग्राम पंचायत हरना वदा इस्तित कोल वी ग्राम में इस्तित बहुत जुआन गुफाओं का निरिक्षन किया कलेक्टर ने यहाँ काफी समय तक रुख क विस्तृत जानकारी ली उन्होंने गुफाओं के जीनोधार के बारे में संबंदित अधिकारियों से चर्चा कर प्रस्ताव तयार करने को कहा और यहां की इस्थापत्य कला को अधिक प्रमूट करने की बात कही टाइम एट राजस्थान के लिए जहालावार से सुनील लिगम की रिपोर्ट जालावार जिला कलेक्टर भारती दिख्षित ने शेत्र की पुरा तात्विक धरोहर कही जाने वाली बाद काली इन कोलवी गुफाओं का ने दिख्षन किया इस दोरान यहां की कलकृती देख वा काफी प्रभावित हुई जालावार जिला कलेक्टर डॉक्टर भारती दिख्षीत के डग दौरे के दोरान जालावार जाते समय पौरानिक काया वर्नेश्वर महादेव की पूजा अर्चना कर दर्शन किये इसकी बाद कलेक्टर ग्राम पंचायत हरनावदा इस्तित कोलवी ग्राम में इस्तित बौध कालिन गुफाओं का निरिक्षन किया कलेक्टर ने यहां काफी समय तक रुक विस्तरित जानकारे ली उन्होंने गुफाओं के जीणोधार के बारे में संबंदे तरिकारें से चर्चा कर प्रस्ताव तयार करने को कहा और यहां की इस्तापत्य कला को अधिक प्रमूट करने की बात कही टाइमेट राजिस्थान के लिए जहालावार से सुनील लिगम की रिपोर्ट जालावार जिला कलेक्टर भारती दिक्षित ने शेत्र की पुरा तात्विक धरोहर कही जाने वाली बौध काली इन कोलवी गुफाओं का ने दिक्षन किया इस दोरान यहां की कलाकृती देख वह काफी प्रभावित हुई जालावार जिला कलेक्टर डॉक्टर भारती दिख्षीत के डग दोरे के दोरान जालावार जाते समय पौरानिक काया वर्नेश्वर महादेव की पूजा अर्चना कर दर्शन किये इसकी बाद कलेक्टर ग्राम पंचायत हरनावदा इस्तित कोलवी ग्राम में इस्तित बौध कालिन गुफाओं का निरिक्षन किया कलेक्टर ने यहां काफी समय तक रुक विस्तृत जानकारे ली उन्होंने गुफाओं के जीनोद्धार के बारे में संबंदित अधिकारियों से चर्चा कर प्रस्ताव तयार करने को कहा और यहां की इस्थापत्य कला को अधिक प्रमूट करने की बात कहीं टाइम एट राजस्थान के लिए जहालावार से सुनील दिगम की रिपोर्ट प्रस्ताव प्रस्ताव